बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalamo Alaikum. आज की नई रेसिपी में आपको खुशामदीद कहती हूँ। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ, masala fries. और इसको हम सिर्फ एक चम्मच ऑयल में फ्राई करेंगे और एक चम्मच ऑयल में भी इतने ही क्रिस्पी और मज़ेदार बनेंगे। तो चलिए अपनी रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए तीन गार्लिक क्लोव्स, उसको हम फाइनली चॉप कर लेंगे। बिल्कुल आपने इसका पेस्ट नहीं बनाना, इसको हम बारीक बारीक सिर्फ काट लेंगे। तो इसके साथ ही अगर आपने channel सब्सक्राइब नहीं किया तो channel को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो इसके लिए साथ ही हमें चाहिए चार आलू, आपने उसको इस तरह wedges में काट लेना है। फिर इसको तीन मिनट के लिए मैं माइक्रोवेव में रखूँगी ताकि इसका पानी ड्राई हो जाए। एक पैन में एक चम्मच ऑयल शामिल करेंगे, साथ ही इसके गार्लिक शामिल कर देंगे जो हमने काट के रखा था। तो मैंने इसको ओवन में इसलिए रखा ताकि इसका पानी जो है थोड़ा ड्राई हो जाए और जब हम इसको फ्राई करेंगे तो ये क्रिस्पी बनेंगे। लेकिन अगर आप इनको बहुत ज़्यादा क्रिस्पी करना चाहते हैं तो आप इसको पहले फ्राई कर लें, डीप फ्राई, और उसके बाद आप इसको इस तरह सोते कर लें। इसके साथ ही जो मैंने पोटैटो जो है वो रखे थे ओवन में, वो भी निकाल के मैं इसमें शामिल कर दूँगी। देखिए हल्का हल्का पोटैटोज़ के ऊपर कलर आना शुरू हो गया। तो अब मज़ीद मैं इसको तीन से चार मिनट के लिए ढककर लो फ्लेम पर पका लूँगी ताकि अच्छे से अंदर तक ये आलू पक जाएं। तो अब इसमें मसाले शामिल करेंगे। इसमें जाएगा नमक, आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शामिल कर दें। रेड चिली पाउडर, सुरख मिर्च का पाउडर इसमें जाएगा एक चौथाई चम्मच। काली मिर्च इसमें जाएगी एक चौथाई चम्मच। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें कोरिएंडर डालेंगे, धनिए का पाउडर, अदरक का पाउडर मैं इसमें शामिल करूंगी हाफ टी स्पून। अगर आपके पास अदरक का पाउडर नहीं है तो आप अदरक को चॉप करके तो इसमें शामिल कर दें। ज़ीरा इसमें जाएगा एक चौथाई चम्मच। मसालों को दोबारा से अच्छे से मिक्स कर देंगे और आप इसको फिर ढक के तकरीबन दो से तीन मिनट तक के लिए पका लेंगे लो फ्लेम पे। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा इस पर कलर आना शुरू हो गया है और साथ साथ ये क्रिस्पी भी होते जा रहे हैं। तो हमारे fries जो है रेडी हैं। तो इसके ऊपर मैं शामिल करूँगी हरा धनिया एक चम्मच। मिक्स करेंगे। इसमें जाएगा अब लेमन जूस, तकरीबन एक चम्मच है ये। तो अब इसको दोबारा से मिक्स कर लेंगे ताकि तमाम हमारे जो fries हैं उनमें अच्छे से लेमन का टेस्ट आ जाए।
तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने थे और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। तो आप अगर डीप फ्राई fries नहीं पसंद करते तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। तो ये देखें, ये कितने क्रिस्पी लग रहे हैं देखने में भी। मैंने अब इसको निकाल लिया है। अब हम अपने fries को थोड़ा सा गार्निश करेंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा मैं हरा धनिया डालूँगी। हरा धनिया से इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है और बहुत अच्छी खुशबू भी आती है इससे। तो इसके साथ इसमें लेमन का एक स्लाइस भी रख देंगे। तो ये देखें, मेरे हस्बैंड ने खाना शुरू भी कर दिया है। कितने मज़े से ये खाते जा रहे हैं। तो आप भी अपने घर वालों को ज़रूर बना के दें, बहुत ही मज़े के बनते हैं। तो आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर देना है कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।